नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Tecno Spark 6 Air vs Vivo Y12s का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो 6 Air में 6.87 इंच जबकि Y12s में 6.47 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि 6 Air से कम है। विड्थ की बात करें तो 6 Air में 3.12 इंच जबकि Y12s में 3 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि 6 Air से कम है। बात करें थिकनेस की तो 6 Air में 0.37 इंच जबकि Y12s में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो 6 Air में 20.5:9 जबकि Y12s में 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो 6 Air में 7.0 इंचेस जबकि Y12s में 6.51 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन 6 Air में 720 बाई 1640 और Y12s में 720 बाई 1600 मिलता है। Screen to body ratio 6 Air में 84.17% जबकि Y12s में 81.57% मिलता है। बात करें PPI density की तो 6 Air में 256 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Y12s में 270 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो 6 Air में 4 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, depth camera, third camera और आखिर में AI lens देखने को मिलता है। और Y12s की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो 6 Air में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और Y12s में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 2 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो 6 Air में पावर GE 8300 जबकि Y12s में पावर GE 8320 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो 6 Air में MediaTek Helio और Y12s में MediaTek Helio P35 मिलता है।
बात करें रैम की तो 6 Air में 3 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 2 गीगाबाइट, 3 गीगाबाइट, 3 गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Y12s में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 3 गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो 6 Air में 3 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 गीगाबाइट, 32 गीगाबाइट, 64 गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि Y12s में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो 6 Air में अप टू 1 टेराबाइट, जबकि Y12s में अप टू 256 गीगाबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V10 Q देखने को मिलती है। बैटरी 6 Air में 6000 mAh जबकि Y12s में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो 6 Air में 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि 2 गीगाबाइट रैम 32 गीगाबाइट स्टोरेज के साथ 7499 rupees, 3 gigabyte RAM 32 gigabyte storage के साथ 9490 rupees, 3 gigabyte RAM 64 gigabyte storage के साथ 9999 रुपीस में मिलता है। और बात करें Y12s की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है, जो कि 3 गीगाबाइट रैम 32 गीगाबाइट स्टोरेज के साथ 9990 रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में 3 फ़ायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Y12s आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M01 को है, दूसरा Moto G9 Power है, तीसरा Xiaomi Redmi 9 Power है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Nokia C01 Plus है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।